तो यार रिसेंटली मैंने परचेज किया boat के rockerz एक सौ दस। ये neckband boat की ऑफिशियल वेबसाइट से आपको मिल जाएंगे। बारह सौ तेरह सौ रुपए इनका प्राइस रहता है, डुअल पेयरिंग के साथ ही आते हैं एंड boat की सिग्नेचर साउंड आपको मिल जाते हैं। तो ये कुछ था neckband के बारे में, बट पूरी डिटेल हम डिस्कस करेंगे इन this video. तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अंटिल एंड जरूर देख लो यार अगर आप एक neckband चाह रहे हो with dual pairing. Best deal and offer चाहिए आप मेरे को ज्वाइन कर सकते हो Telegram and whatsapp channel, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे unboxing के साथ। तो टॉप पे आपको boat की ब्रांडिंग मिल जाती है, कुछ की फीचर यहाँ पे हाईलाइटेड देखने को मिलते हैं। इनसाइड the box आपको एक पाउच मिलता है जिसमें बुकलेट है, बट अनफॉर्चुनेटली बुकलेट इस प्रोडक्ट की नहीं है। मुझे नहीं पता भाई boat ने क्या किया है। दो सौ पचपन टच की उन्होंने मेरे को बुकलेट, यूजर मैनुअल, एवरीथिंग दे दिया, इस प्रोडक्ट का नहीं दिया। चलिए कोई बात नहीं, बात करते हैं यहाँ पे neckband की। तो सबसे पहले हैंडल्स की, तो एक हैंडल पे आपको मिल जाएगी boat की ब्रांडिंग, दूसरा हैंडल काफी बिजी है, उस पर volume buttons and main button मिल जाता है अलोंग विद चार्जिंग पॉइंट। जो नेक वाला सेक्शन है वो आपका सिलिकॉन का है, काफी अच्छी क्वालिटी का है, रैशेज नहीं आएंगे इवन दो आप इसको समर में यूज कर रहे हैं। वायरिंग दी गई टेंगल फ्री एंड मेरे को वायरिंग की क्वालिटी काफी पसंद आई, बट जितनी वायरिंग की क्वालिटी मेरे को पसंद है उतनी ही बेकार मेरे को लगी। यहाँ पे यहाँ पे लगे मैग्नेटिक ईयरबड्स, जो कि मैग्नेट काफी पुअर क्वालिटी का है एंड ईयरबड्स आपको मिल जाते हैं मेटलिक फिनिश में एंड इन ईयर डिजाइन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। ओवरऑल जो इन ईयर फिटिंग है वो आपको यहाँ पे ठीक मिल जाती है। I P x five की रेटिंग मिलती है, तो अगर आप जिम में इसको यूज करना चाहते हैं तो आप आराम से यूज कर सकते हैं। हल्का फुल्का स्वेट इनके लिए कोई इश्यू क्रिएट नहीं करेगा, इवन तो थोड़ी बहुत बारिश आ रही है तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं। कनेक्टिविटी के लिए आपको मैनुअली इसको पेयर करना पड़ेगा, कोई भी गूगल की फास्ट पेयरिंग नहीं दी हुई, कोई भी मैग्नेटिक डिस्कनेक्ट का फंक्शन नहीं दिया हुआ, तो आप अपने फोन में जाएंगे, ब्लूटूथ सेक्शन ओपन करेंगे एंड इस पे पेयर कर लेंगे। बट दो डिवाइस के साथ इसको एक बार में आप पेयर कर सकते हैं, एक बार जिस डिवाइस से पेयर के डिस्कनेक्ट करके दूसरे डिवाइस में जाके पेयर कर सकते हैं। और लेटेस्ट ब्लूटूथ यहाँ पे अवेलेबल है फाइव पॉइंट थ्री, जिसकी मदद से आप दस से पंद्रह मीटर की कनेक्टिविटी डिस्टेंस मेंटेन कर सकते हैं, मतलब पंद्रह मीटर तक कोई भी डिस्टोर्शन आपको नहीं सुनाई देने वाला। तो गाइस ये तो थी कनेक्टिविटी की बात, बट अगर हम बात करते हैं ऑडियो पार्ट की, तो यहाँ पे boat ने सिग्नेचर साउंड दी है, टेन एम एम के साउंड ड्राइवर्स दिए हैं, जिसकी मदद से म्यूजिक में मेरे को लगा बेस थोड़ा सा कम है, बट क्लैरिटी काफी अच्छी है, वोकल भी काफी ठीक ठाक आपको देखने मिल जाएंगे। सेपरेशन थोड़ा और बेटर किया जा सकता था like instrumental music and artist की वोकल्स में, बट वो भी यहाँ पे थोड़ा सा कम किया गया। ओवरऑल लाइक इसको मैं एवरेज कैटेगरी में डाल सकता हूँ फॉर म्यूजिक, आप इसको ले सकते हैं, because मैंने रिसेंटली एक और neckband boAt के अनबॉक्स किए थे जहां पे आपको मैग्नेटिक डिस्कनेक्ट का फंक्शन मिलता था। तो चलिए कोई नहीं, अगर आप इसको लेंगे तो आप लाइक म्यूजिक को एंजॉय करेंगे, आप ले सकते हैं इसको अगर आपको थाउजेंड रुपीज के नीचे मिलता है, क्योंकि कूपन वगैरह रहते हैं, आप कूपन अप्लाई करके थाउजेंड रुपीज के अंदर इसको ग्रैब कर सकते हैं। रही बात बटन कंट्रोल की, बटन फंक्शन की, तो यहाँ पे आपको तीन बटन देखने मिल जाते हैं, जिसमें वॉल्यूम अप डाउन का है, then music play pause के लिए है, जो वॉल्यूम वाले बटन है उनका यूज करते हो आप नेक्स्ट एंड प्रीवियस म्यूजिक पे जा सकते हैं। तो ओवरऑल फंक्शनैलिटी कुल मिला के ठीक है, वॉइस असिस्टेंट को आप अवेक कर सकते हैं आपके डिवाइस के साथ। एंड अगर आप जो इसका मेन बटन है उसको तीन बार टैप करते हैं आपका गेम मोड यहाँ एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि सिक्सटी एम एस की लो लेटेंसी देने में केपेबल है, बट एक्चुअल में जो उसका रिजल्ट है, आउटपुट है, मेरे को काफी इंटरेस्टिंग एंड अच्छे लगे because भाई काफी मिनिमल सी लेटेंसी है, चालीस पैंतालीस एम एस आप कंसिडर कर सकते हैं अगर आप एक टी डब्ल्यू एस से कंपेयर करते हैं तो। तो guys overall it's good for gaming as well, separation ठीक मिल जाते हैं गेम के दौरान, लाइक एनिमी के फुटस्टेप या फिर आपके टीममेट में जो डिफरेंस होता है वो आप इजीली सपोर्ट कर सकते हैं। तो कुल मिला के ठीक है वो गेमिंग। अब माइक्रोफोन आ जाता है जहां पे टी डब्ल्यू एस की बात करते हैं, इस बजट में हजार बारह सौ रुपए में क्वाड माइक्रोफोन आपको देखने मिलता है, बट यहाँ पे जो आपका माइक है वो अवेलेबल होता है वन साइड ओनली एंड उसको यूज करते हुए आप कॉल पे बात कर सकते हैं। कॉलिंग हमने टेस्ट किया आउटडोर कंडीशन में ताकि एक बेटर आइडिया आप लोग को लग जाए भाई कैसा आपको माइक्रोफोन मिलने वाला है। ये रिजल्ट है, देख लीजिए।
तो गाइस अभी मैं आज कहूँ boat rockerz one ten के साथ आउटडोर कंडीशन में माइक्रोफोन टेस्ट करने। ये ईयरफोन्स neckband आपको अराउंड ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज आते हैं, डुअल पेयरिंग का सपोर्ट मिलता है, boat signature sound मिलता है, बट क्या माइक्रोफोन क्वालिटी हमें डिसेंट, because यहाँ पे सिंगल माइक्रोफोन मिलता है आपको, अनलाइक ई टी डब्ल्यू एस वहाँ पे क्वाड माइक्रोफोन दिया गया। तो मैंने करके बताइए कैसी लगी आपको माइक्रोफोन क्वालिटी ओवरऑल।
तो गाइस आपने ओवरऑल माइक्रोफोन क्वालिटी चेक कर ली, कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, because मेरे को यहाँ पे कोई डिफरेंस मिला नहीं इतना मेजर कि भाई dual quad microphone and single microphone के बीच में हो। स्टिल कॉल क्वालिटी काफी इंप्रेसिव है, आप आउटडोर के साथ इंडोर में इसको यूटिलाइज कर सकते हैं, बट हाँ ज्यादा डिस्टर्बेंस होगा तो ऑफकोर्स वो डिस्टर्बेंस कैप्चर होगा, but not an issue, quality still काफी अच्छी है। चालीस घंटे का बैटरी बैकअप boat यहाँ पे प्रोमिस करता है, जहां पे आप अगर अंदाजे लगाएं फुल वॉल्यूम में इसको यूज करें, कॉलिंग के लिए यूज करें, गेमिंग के लिए यूज करें, तो तीस बत्तीस घंटे आपको मिल जाएगा, जो कि स्टिल सफिशिएंट है। दिन में पांच छह घंटे आप यूज करते हैं तो भी आपका पांच से छह दिन ये neckband आराम से चल जाएगा। बट फास्ट चार्जिंग भी आपको मिलती है, तो अगर आप इसको साठ मिनट चार्ज करते हैं फुल चार्ज हो जाएंगे आपके neckband, which is relieving part. तो यार in terms of battery backup मेरे को कोई दिक्कत नहीं लगी, कॉलिंग क्वालिटी भी काफी डिसेंट है, इवन दो लेटेंसी भी काफी कम है यहाँ पे। साउंड क्वालिटी थोड़ा बहुत लगा भाई ऊपर नीचे है, but still boAt signature sound है, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। neckband का डिजाइन ठीक है, बट यहाँ पे जो इसके मैग्नेटिक बड्स है वो इतने स्ट्रॉन्ग मैग्नेट के साथ नहीं आते, तो वो एक मेरे को प्रॉब्लम पार्ट लगा। एंड जैसे कि बताया भाई कई बार कूपन की मदद से आपको थाउजेंड रुपीज के अंदर मिल जाते हैं, तो अगर थाउजेंड रुपीज के अंदर ये मिलते हैं तो एक अच्छी डील आपके लिए हो सकती है। बाकी आप मेरे को बताइए भाई वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो पसंद आया लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then stay tuned, bye bye.